और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज Anuradha Nakshatra रहेगा। नक्षत्रों की श्रेणी में अनुराधा सत्रहवां नक्षत्र है। Anuradha Nakshatra को सफलता, आनंद और सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। साथ ही इसे बुद्धिमत्ता, विवेक और शक्ति और संरक्षण की क्षमता के साथ जोड़कर देखा जाता है। Anuradha Nakshatra के दौरान विवाह आदि का आयोजन, यात्रा और वाहन खरीदने जैसे कार्य शुभ माने जाते हैं। इसके अलावा बुध और शुक्र ग्रह Anuradha Nakshatra के स्वामी शनि ग्रह के मित्र हैं। गुरुदेव इस नक्षत्र में सामान्य फल देने वाले हैं, जबकि सूर्य, चंद्रमा और मंगल से Anuradha Nakshatra में अच्छे फलों की प्राप्ति नहीं होती। लिहाजा Anuradha Nakshatra के दौरान इसके स्वामी शनिदेव के साथ ही बुध और शुक्र के कुछ खास उपाय करने से भी आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। वनस्पतियों में Anuradha Nakshatra का संबंध मौलशी के पेड़ से बताया गया है। मौलशी के पेड़, उसकी लकड़ी से बनी माला और Anuradha Nakshatra व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान करने वाले हैं, उन्मुक्त जीवन की प्रेरणा देते हैं और बंधनों से मुक्ति में सहायक होते हैं। ये बंधन चाहे पूर्व जन्म के कर्म को, कर्मों के हों, चाहे इस जन्म के बंधन हो, चाहे कर्म के हों, धर्म के हों, श्रम के हों, ब्रह्म के हों, भय के हों, विचार के हों, सर्वबंधनान प्रमुच्यते अनुराधा, अर्थात जो सभी बंधनों से मुक्त करते वो अनुराधा है। और इस नक्षत्र की वनस्पति मौलशी में ऐसी ही प्रॉपर्टीज देखने को मिलती है। मौलशी के अरोमा से बहुत सी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों जैसे अनिद्रा, हाइपरटेंशन, पैरों के दर्द, पैरों की सूजन आदि समस्याओं में भी आराम मिलता है। लिहाजा आज Anuradha Nakshatra के दौरान मौलशी के पेड़ की पूजा करनी चाहिए, उसको नमस्कार करना चाहिए। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। और अब बात करेंगे आज किए जाने वाले उपायों के बारे में। अगर आप सरकारी नौकरी पाने की ख्वाहिश रखते हैं तो Anuradha Nakshatra में एक मीटर काले कपड़े में काली उड़द, गुड़, काले तिल और जौ रखकर उसकी पोटली बना लें। अब उस पोटली को शनिदेव के मंदिर में जाकर चुपचाप रखाएं और अपने घर आकर मुख्य द्वार के पास एक तेल का दीपक जलाइए। आज के दिन ऐसा करने से सरकारी नौकरी पाने की ख्वाहिश पूरी होगी। अगर परिवार के बीच हमेशा वाद विवाद बने रहते रहे हैं और वैवाहिक जीवन में भी कुछ समस्या बनी रहती है तो Anuradha Nakshatra में एक खाली बोतल लेकर उस बोतल में थोड़ा सा सरसों का तेल, आठ साबुत उड़द के दाने और एक लोहे की कील डालकर ढक्कन से बंद कर दें। अब उस बोतल को अपने ऊपर से सात बार उतारकर जमीन में दबा दें। आज के दिन ऐसा करने से परिवार में चल रहा वाद विवाद समाप्त होगा, साथ ही दाम्पत्य जीवन में भी खुशहाली बनी रहेगी। अगर आप पढ़ाई के सिलसिले में किसी दूसरे शहर जाना चाहते हैं लेकिन आपका काम नहीं बन पा रहा है तो आज आप अपने गुरु या अपने माता-पिता का आशीर्वाद लेकर देवगुरु बृहस्पति के इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। मंत्र इस तरह है: ओम ग्रांग ग्रीं ग्रौं सह बृहस्पतये नमः।
ओम ग्रांग ग्रीं ग्रौं सह बृहस्पतये नमः। आज के दिन इस मंत्र का 108 बार जप करने से दूसरे शहर जाकर पढ़ने का सपना सच होगा। अगर आपके निवास स्थान पर या आपके Business पर किसी की बुरी नज़र लग गई है तो आपको काफ़ी और आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो Anuradha Nakshatra में पूरे दिन काले चने को पानी में भिगो कर रखिए। अब उस भिगोए हुए काले चने के साथ थोड़ी सी साबुत काली उड़द, काली हल्दी, थोड़ी सी सरसों लेकर एक कपड़े में बांधकर उन्हें एक साथ बांध ले। उस पोटली को किसी नदी या तालाब में बहा दे। अगर उस पानी में मछलियाँ हों तो और भी अच्छा है। आज ऐसा करने से आपके Business या निवास स्थान पर चल रही समस्या का समाधान होगा। अगर आप अपने दुश्मनों से परेशान हैं तो Anuradha Nakshatra में माँ काली के आगे एक तेल का दीपक और एक गुग्गुल की धूप जलाएं। साथ ही माँ काली को पेड़े का भोग लगाएं और लौंग अर्पित करें। इसके बाद माँ काली के मंत्र का 11 बार जप करें। मंत्र है आंग ह्रीं क्रांग भद्रकाल्यै नमः। आंग ह्रीं क्रांग भद्रकाल्यै नमः। आज के दिन ऐसा करने से दुश्मनों से छुटकारा मिलेगा। यदि मेहनत के बाद भी आपको अपने परिश्रम का फल नहीं मिलता तो Anuradha Nakshatra में शनिदेव को स्मरण करते हुए शनिदेव की पूजा करें, उनको स्मरण करें। किसी मंत्र से संभव हो तो काले तिल से शनिदेव का मंत्र पढ़ते हुए हवन करें। सबसे अच्छा यह है कि आप हवन करें और वरना मंत्र का जप कर लें। मंत्र है ओम प्रांग प्रींग प्रौंग सह शनैश्चराय नमः। लेकिन अगर हवन करना आपके लिए संभव नहीं तो केवल मंत्र का जाप कर लें। आज ऐसा करने से आपको अपनी मेहनत का पूरा पूरा रिटर्न मिलेगा, पूरा फल मिलेगा। अगर आप किसी बौद्धिक विकास, अब आप अपना बौद्धिक विकास करना चाहते हैं तो इसके लिए शनि के मित्र बुध का उपाय करना चाहिए, क्योंकि बुध शनि के मित्र है और बुध के देवता है। अतः Anuradha Nakshatra में मूंग की दाल से बनी कोई चीज़ या केवल साबुत मूंग दाल मंदिर में दान करें और माँ दुर्गा के सामने घी का दीपक जलाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपका बौद्धिक विकास अवश्य होगा। और यदि आप किसी को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं तो Anuradha Nakshatra में 7 जोड़े लौंग लेकर शनिदेव को अर्पित करें और हर बार लौंग चढ़ाते हुए आपको जिसे आकर्षित करना है उसका नाम लें, शनिदेव का मंत्र पढ़ें, ओम प्रांग प्रींग प्रोंग स शनैश्चराय नमः, ऐसा करते हुए लौंग उनको अर्पित करते हैं। आज के दिन ऐसा करने से आप किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित करने में सफल होंगे। अगर आपके परिवार के किसी सदस्य की सेहत कुछ दिनों से ठीक नहीं चल रही है तो उनके स्वास्थ्य की बेहतरी के लिए आज आप बेसन से कोई मीठी चीज़ बनाइए। अब उसका भोग सबसे पहले भगवान को लगाइए, उसके बाद उस बचे हुए प्रसाद को छोटे बच्चों में बांट दीजिए और बीमार व्यक्ति को भी थोड़ा सा प्रसाद खाने के लिए दीजिए। आज के दिन ऐसा करने से परिवार के बीमार व्यक्ति के सेहत में सुधार होगा। अगर आप अपने घर की सुख समृद्धि को बढ़ाना चाहते हैं तो उनके लिए आज आप एक पीतल का बर्तन लेकर उसे अपने घर के मंदिर में स्थापित करें उसके बाद विधि पूर्वक उस बर्तन की पूजा करें और पूजा करने के बाद उस बर्तन को अपने रसोई घर में रख लें और इस्तेमाल करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर की सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। अगर आप अपनी आर्थिक तरक्की की गति को भविष्य में निरंतर बनाए रखना चाहते हैं तो आज आप हल्दी की पाँच साबुत गांठें और एक रुपए का सिक्का लेकर एक पीले रंग के कपड़े में बांध कर रखिए और फिर उस कपड़े को अपने घर के मंदिर में रखिए। अपने गुरु या अपने इष्ट देव का ध्यान करते हुए घी का एक दीपक जलाइए। जब दीपक जलते जलते अपने आप बुझ जाए तब उस हल्दी और रुपए का सिक्का बंधे पीले रंग के कपड़े को मंदिर से उठाकर अपनी तिजोरी या अलमारी में रख लीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आर्थिक तरक्की निरंतर बनी रहेगी। आज आपको विभिन्न शुभ फलों की प्राप्ति के लिए कौन से उपाय करने चाहिए, हमने इसकी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर इनका फायदा जरूर उठाएंगे।
अब IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।